कि फोर्स और करेंट क्यारिंग वार कि प्लेस्ट एन एक्स्टर्ण माद है टॉपिक फोड़ा से अजीव है लेकिन इतना भी अजीव है क्योंकि यहां पर एक सिंपल सी समस्या है कि आपके पास एक करेंट क्यारिंग वार है एक करेंट करेंग तो अगर हम सिंपल सी बात करें तो यहां पर मैं बना दो करेंट करेंग जिसे डाग्राम दिख रहा है तो थोड़े देर कि मान लेते हैं कि यहां पर करेंट लोक आगा आए इसकी एक अपनी मेंगेटिक फिल्ड होती है यह मैं अच्छे से पता है लेकिन थोड़े देर के लिए भूल जाएंगे कि इसकी अपनी मेंगेटिक है इन फाक्ट पता है हम क्या सोते हैं हम यह सोचेंगे कि यहां पर इस जगे पर इस जगे पर अलड़री एक external magnetic field है उस magnetic field का direction कुछ इस तरह के से आप देख रहे हो कि वो अंदर की यह वाली magnetic field अंदर की यह जो external magnetic field है किससे प्रेड्यूस करी गई होगी इसके लिए बहुत सब्सक्राइब क्या आप और श्यू मागनेट की मदद से आप यह तो इक मागनेट की वज़े से एक field developer ही गई उस फीड में दूसरा current carrying wire है जिसकी अपनी मागनेटिक इस current carrying wire की अपनी मागनेटिक भूल जाएगग और यहां पर इस्तामाल करेंगे में लोग फ्लेमिंग्स राइट हैंड हैंड है उपर लिखा हुआ है लेकि फिर भी अगर हम 3D की बास करें तो हम क्या माल आनेंगे जिए दिखना हुआ है current carrying wire राइट current carrying wire एक चोटा से वीडियो जिसमें मैं दिखाई दे रहा हुआ उसको देखे current carrying wire अब यह current carrying wire को magnetic field को हम लोग middle finger से denote करेंगी middle finger से ऐसे आना यह देखें तो यह आपका current carrying wire हो गया यह आपका current carrying wire हो गया यह आपकी magnetic field को और जो थाम होगा आपको आपको फोर्स का डिरेक्शन प्लेमिंग्स राइट हैंड उन बड़ी सिंपल से कहसे है तो जिसकी वैसे अग यहां पर अगर देखेंगे तो फोर्स का डिरेक्शन जो है वह आपका तो राइट हैंड साइट की तरफ इस पर फोर्स लगेगी तो यह आपका टॉपिक है पॉर्स और current carrying आप प्लेस्ट अब यहां पर basically कुछ questions जो बन सकते हैं वो यह कि फोर्स का maximum होता है और maximum force कोती है maximum force का magnitude का I L B यह कब होगी जब L और B यानि यानि करेंट का direction और मागनेटिक करेंट का direction और मागनेटिक कि इलाब के अंदर की तरह की तरह कि आपका तो जब इन दोनों के बीच में अंगिल 90 डिगर यानि थीटा जो है वो 90 डिगरी है वे फोर्स जीरो तो फोर्स जीरो का मोसक्त तो फोर्स मिनमम वाल्य्म फोर्स की होगी जीरो यह तभी जीरो हो सकता है जब या तो करण्ट को जीरो कर दो या तो लेंट या फिर दोनों के बीच में 180 यानि करेंट क्यारिंग वार और मागनेटिक फिल अगर ऑपसित ही ना रखेंगे तब भी कोर्स जीरो हो जाए चलिए यहां पर यह टॉपिक और फोर्स यह तो पता ही होना चाहिए कि कोर्स की यूनिट यह तो जरूआ ना रखेंगे आर ना रखेंगे बीचित आर पादार पको जाएके बीच्टर कोर्स प्सक्राइब में 60 अवार पार जाएके डिल दो जारा बीच्ट की यह तोरो हो जाएके ज़ गश्यक्ग पना शीवाशतों है ओन रखेंगे।